India vs Bangladesh के बीच खेले जा रहे first test मैच के तीसरे दिन बांग्लादेश ने 133 रन पे आठ विकेट से आगे खेलना शुरू करा और मात्र 17 रन जोड़कर उनके बाकी दोनों बल्लेबाज जल्द ही पवेलियन लौट गए, जिसमें कुलदीप यादव को एक विकेट और अक्षर पटेल को एक विकेट मिला। इस तरह से बांग्लादेश की पूरी टीम 150 रन पर ऑल आउट हो गई, जिसमें पाँच विकेट कुलदीप यादव के, तीन विकेट mohd siraj को और एक एक विकेट उमेश यादव और अक्षर पटेल को मिला। भारतीय टीम ने बांग्लादेश को फॉलो ऑन न खिलाते हुए अपनी दूसरी इनिंग की शुरुआत की और अपने दोनों ही सलामी बल्लेबाजों को बैटिंग के लिए भेजा। के राहुल और शुभमन गिल ने बहुत ही संभल कर शुरुआत करते हुए भारत के स्कोर को लंच टाइम तक 36 रन बिना किसी नुकसान के पहुंचा दिया। आपको क्या लगता है कि भारतीय टीम को फॉलो ऑन खिलाना चाहिए था या फिर सेकंड इनिंग की शुरुआत करके भारतीय टीम ने सही किया? कमेंट सेक्शन में अपनी राय ज़रूर बताइए और साथ ही हमें यह भी बताइए कि आपको क्या लगता है कि इस मैच का नतीजा क्या होगा। साथ ही वीडियो को लाइक करें और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.